नमस्कार, colonel Ajay C O Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज तेईस जुलाई सन दो हज़ार तेईस रविवार। दोस्तों, दालों के साप्ताहिक समीक्षा आ, आपके लिए प्रस्तुत है। इसमें तुअर पे हम लोग बात करेंगे, चने पे बात करेंगे, साथ साथ यदि हम काबुली चने पर बात करेंगे और साथ साथ कुछ मसालों पर भी आपसे बात करेंगे, मक्का के ऊपर भी आपसे इस एपिसोड में बात करेंगे। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल है जो बयालीस commodities पांच मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक पहुंचाते हैं। दोस्तों, हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। तुअर पे साप्ताहिक रूप में दो सौ रुपए की गिरावट के समाचार मिल रहे हैं। बारिश के चलते लोकल बाजारों में लिवाली भी कमजोर रही है। तुअर की डिमांड भी लगातार कम हुई है। चेन्नई में देखें तो लेमन तुअर सोमवार को नौ हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल खुलकर शनिवार नौ हज़ार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल आया, लगभग दो सौ रुपये का गिरावट के साथ। जबकि आयातित तुअर में बर्मा में कम भाव काफ़ी में डिस्पैरिटी सेलिंग देखी गई है और सोमवार को वो बारह सौ पैंतालीस डॉलर से भाव घटकर बारह सौ पच्चीस डॉलर तक आ गए हैं। मोजाम्बिक से भी नीचे भाव के सौदे होने के समाचार मिल रहे हैं। इस महीने नाइजीरिया से लगभग बीस से पच्चीस कंटेनर तुअर भारत पहुंचे थे। क्वालिटी बेहतर रहने के कारण डिमांड अच्छी रही और मुंबई में ये नौ हज़ार छह सौ से नौ हज़ार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल पर व्यापार की बात सुनी गई है। अफ्रीका से आवक अब शुरू हो गई है और अगले महीने इसका दबाव बढ़ सकता है। सरकार द्वारा लगातार बफर स्टॉक से दाल में दाल मिलों को तुअर की बिक्री हो रही है, इससे भी कुछ फर्क देखने को आ रहा है। इस महीने म्यांमार से अड़तालीस सौ पचहत्तर मैट्रिक टन तुअर का आयात होने के समाचार है और म्यांमार से पचास हजार तुअर का स्टॉक बताया जा रहा है, जिससे आगे बिकवाली का दबाव बन सकने की उम्मीद है। इसको ध्यान में रखते हुए अगले महीने तुअर का अच्छा आयात होने की उम्मीद है। व्यापारियों की माने तो आगे कुछ दिनों तक भाव नरमी रह सकती है। दूसरी ओर महाराष्ट्र में बुआई अभी तक अच्छी हो गई है, परंतु इस हफ्ते हुई तेज बारिश से यवतमाल, मलक मलकापुर, बुढ़ाना, पुसद में फसल को नुकसान भी बढ़ने की समझा के समाचार मिल रहे हैं। दोस्तों, महाराष्ट्र और कर्नाटक में तुअर की बिजाई अभी भी लक्ष्य से पीछे है। इसकी हम लगातार अपडेट दे रहे हैं और आने वाले एक सप्ताह में निर्णायक हो जाएगा। अब बात करते हैं चने की। ये सप्ताह की शुरुआत अच्छी रही और नागपुर कंडीशन चना का भाव तिरपन सौ पचास रुपए खुलकर बावन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल आ गया। हफ्ते के दो दिन बाजार मजबूत रहे। सरकार के रियायती दरों पर चना दाल की सप्लाई की अधिसूचना के बाद बाजारों में कुछ लिवाली कमजोर देखी गई। जो बाजार छुटपुट सुधरने की उम्मीद थी वो भाव और घटने के समाचार मिले हैं। सरकार रियायती दरों पर चना दाल साठ रुपए प्रति किलो के भाव से सप्लाई करेगी, जिससे बाजारों में लिवाली कमजोर हो गई है।
मंडी में अच्छी क्वालिटी के चने की आवक कमजोर है और आगे त्योहारी सीजन चना और बेसन की मांग अच्छी रहने की संभावना बन सकती है। डिमांड आने पे पचास से सौ रुपए छुटपुट बढ़ोतरी की उम्मीद व्यापारी लगा रहे हैं और आगे भी इसके अंदर तेजी की संभावना व्यापारियों को लग रही है। अब हम चर्चा करेंगे काबुली चने पर। काबुली चने के अंदर खबर निकल के आ रही है, इस सप्ताह पूरे सप्ताह के दौरान कंटेनर सेट में दो सौ रुपए की शानदार तेजी दिखाई दी और वहीं पर भाव स्थिर से बताए गए हैं। मंडियों में आवक बिल्कुल सुस्त है, क्वालिटी हल्की मीडियम अधिक है और किसानों के मुताबिक इस साल आवक में गिरावट आश्चर्यजनक है, क्योंकि काबुली चने की पैदावार इस साल अच्छी हुई थी, जबकि देसी चने की, की पैदावार कम होने के समाचार थे। हर साल इस समय आवक पच्चीस सौ से तीन हज़ार बोरी की होती है, लेकिन ये यह घटकर पाँच सौ से सात सौ बोरी रह गई है। दोस्तों, काबुली चने की निर्यात में भी मामूली सुधार है और अगस्त के आसपास मांग सुधरने की उम्मीद लगाई जा रही है। बाजारों में कम आपूर्ति को देखते हुए काबुली चने की में तेजी की संभावना बन सकती है और व्यापारियों के माने तो सात सौ और आठ सौ रुपए की तेजी की उम्मीद व्यापारी लगा रहे हैं। कुल मिलाकर इस सप्ताह दलहन का बाजार में काफी बड़ा उतार चढ़ाव नहीं देखा गया और भाव और आवक सामान्य रही। दोस्तों, बस चिंता इस बात की है कि कर्नाटक और महाराष्ट्र के साथ साथ आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में भी अगले एक हफ्ते में यदि अच्छी बरसात हो तो दलहन के भाव और क्वालिटी सुधर सकती है और इसके भावों में भी आगे फर्क आ सकता है। दोस्तों, लगातार अपडेट और विश्लेषण के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ साथ यदि पसंद आए तो लाइक अवश्य कीजिएगा। All the very best, good luck, happy trading.